हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का Highway classes पर। हम लोग आगे नेक्स्ट पार्ट डिस्कस करेंगे और जैसा कि आप जानते हैं जीएस मिक्स चल रहा है और इसमें जो आपके आने वाले अपकमिंग एग्जाम्स हैं उन सभी को यहाँ पर टच करते हुए आगे बढ़ेंगे और विद numaricals के जो आपके Group D में पूछे जाएंगे और साथ ही साथ आपकी Current Affairs और Static GK, हिस्ट्री जितना भी क्वेश्चन है इसमें टोटल मिक्स क्वेश्चन है, इसलिए हम लोग डिस्कस करेंगे। 1250 तक क्वेश्चन डिस्कस कर चुके थे, अब आगे बढ़ते हैं 1251 से क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। देखो ये पुराना क्वेश्चन है, आप इसको मैच कर लेना अगर यहाँ पर सही हो। पूछा जा रहा है ट्विटर पर कौन से अभिनेता का के फॉलोवर सबसे ज़्यादा है, तो इसमें राइट आंसर है शाहरुख खान। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि 5 ओम प्रतिरोध वाले तार को दोगुना कर दिया जाए तो तार के नए का प्रतिरोध क्या होगा। देखो 5 ओम प्रतिरोध वाले तार को दोगुना कर दोगे तो जो तार का नया प्रतिरोध है वो एक बटे चार हो जाएगा। ठीक है, एक मतलब 4 से भाग देना पड़ेगा, एक दशमलव दो पाँच ओम हो जाएगा। ठीक है, और बता दें अगर आप किसी तार को जो है तार जैसे कोई मोटा तार है हमारे पास, इस मोटे तार को अगर आप इस मोटे तार को जो है 5 ओम प्रतिरोध वाले तार को दोगुना कर दिया जाए तो इसका नया प्रतिरोध की गणना कीजिए, तो नया प्रतिरोध क्या हो जाएगा, तो एक दशमलव दो पाँच ओम हो जाएगा। ठीक है, ध्यान रखना है आपको। हम बता ये रहे थे कि देखो एक होता है, अगर आपसे पूछा जाए एक हमारे पास पतला तार है उतना ही लंबा और एक मोटा तार है उतना ही लंबा, ठीक है, तो बताओ किसमें करंट अच्छा जाएगा, तो आप कहेंगे सर मोटे वाले तार में जाएंगे ज़्यादा करंट। ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखना है। ठीक है, और पतले वाले तार में कम करंट जाएगा। ठीक है, और इसको कहते हैं ये वाला जो होता है परिच्छेद का क्षेत्रफल, ये जो गोल गोल होता है तार में, जैसे ये वाला तार भाग हो गया ये वाला, तो ये जो गोल गोल भाग है इसको कहते हैं परिच्छेद जो है का छेद क्षेत्रफल। तो अब पूछा जाता है कि परिच्छेद का क्षेत्रफल अधिक बढ़ाने पर क्या होता है, प्रतिरोध कम होता है या ज़्यादा होता है, तो कहना है इसका उल्टा संपर्क होता है। प्रतिरोध क्या होगा, अगर प्रतिच्छेद का क्षेत्रफल बढ़ाओगे तो प्रतिरोध जो है कम होगा। जाहिर सी बात है तार मोटा करोगे तो प्रतिरोध कम होगा, इसीलिए घरों में कहा जाता है या जो अच्छे अच्छे हीटर वगैरह लगाए जाते हैं तो उसके लिए सजेशन दिया जाता है कि मोटा कॉपर का तार लगाओ, इसीलिए कहा जाता है क्योंकि वहाँ पर विद्युत फ्लो अच्छे से नहीं हो पाता है। इस चीज़ को आप इलेक्ट्रिसिटी वाले चैप्टर में अच्छे से पढ़ते हैं। जो यहाँ पर आपको एक फार्मूला भी दिया जाता है, वो फार्मूला कुछ इस प्रकार से होता है, R is equal to rho upon L upon A. इसका ये फार्मूला है प्रतिरोध का। ठीक है, इसको रो कहते हैं, इसकी निश्चित वैल्यू होती है, ये होता है यल, यल का सीधा संबंध होता है आर से, यल का सीधा संबंध होता है किससे, आर से।
ऐसे लिखा जाता है, अनुकरण अनुपाती होता है एल, यानी कि किसी तार की लंबाई बढ़ाओगे तो उसका उसका जो है प्रतिरोध भी बढ़ेगा। अगर किसी तार की लंबाई घटाओगे तो उसका प्रतिरोध भी घटेगा। लेकिन अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल में उल्टा संपर्क होता है। अगर आप अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल बढ़ाओगे तो उसका प्रतिरोध कम होगा, और अगर आप अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल घटाओगे तो उसका प्रतिरोध ज़्यादा होगा। आप इस, इन बातों को भी ध्यान रखना है। आपसे पूछा जाता है कि जो चालक का प्रतिरोध है वो किन कारकों पर निर्भर करता है, तो आपने देख लिया लंबाई पर निर्भर कर रहा है, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल निर्भर कर रहा है, साथ साथ पर उस धातु पर भी निर्भर करेगा। जैसे जो है आप या तो एल्युमिनियम हो गया, कॉपर हो गया, चांदी हो गया, तो इन पर भी निर्भर करेगा कैसी धातु है, उस हिसाब से करंट जाता है। जैसे सबसे अच्छा चांदी होता है, फिर कॉपर होता है, फिर एल्युमिनियम होता है, ऐसे करके, ठीक है। तो हम चांदी के तो तार लगा नहीं पाएंगे, तो इसीलिए कॉपर का यूज करते हैं, ठीक है। आप इन बातों को भी ध्यान रख सकते हो। अगला क्वेश्चन है गुरमीत सिंह निम्नलिखित में कबड्डी, तो ये पुराना क्वेश्चन है, अपने कोई काम का नहीं है, 2017 भी पुराना क्वेश्चन है, अपने कोई काम का नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाइड्रा स्टारफिश प्लेरेनिया प्लेनेरिया निम्न में से किस प्रक्रिया द्वारा उत्पन्न होते हैं? तो ये पुनर्जनन के द्वारा उत्पन्न होते हैं। किसके द्वारा? ध्यान रखना है आपको, ये पुनर्जनन के द्वारा इस जो है उत्पन्न होते हैं। ये संघ काइनो काइनोरिमेटा के जीव स्टारफिश हैं। प्लेनेरिया संघ, प्लेनेरिया जो संघ है वो प्लेटी प्लेटी हेलमिंथ के जीव होते हैं। हाइड्रा जो हाइड्रा है वो निडेरिया संघ के जीव होते हैं। इनको भी आप ध्यान रख सकते हो, ठीक है,
प्लेटीहेल्मिन्थीज।
ठीक है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी वस्तुएं स्थिर ऊर्जा का ऊर्जा होगी? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, पूछा गया है निम्न में से किसमें स्थिर ऊर्जा है। तो आप इसको भली भांति से चेक कर सकते हैं कि निम्नलिखित में किसमें ऊर्जा है, संच स्थिर ऊर्जा। तो देखो चलती हुई गोली, देखो आपके पास जब चार ऑप्शन हो उनमें से आपको भिन्न करना हो तो आपके पास सबसे अच्छा तरीका होता है तीन को एक तरफ कर लो, एक को एक तरफ कर लो, तीन को एक जैसा सिद्ध कर दो, एक को अकेला सिद्ध कर दो, जो अकेला होगा वही हमारा आंसर होगा। ये भी एक तरीका रहता है। जैसे चलती हुई गोली, बहता हुआ, बहने वाली हवा, तो ये भी चल रहा है, ये भी चल रहा है, लुढ़कता हुआ पत्थर, ये भी चल रहा है, उठाया हुआ हथौड़ा, तो देखो उठाया हुआ हथौड़ा मतलब हथौड़ा उठाया और रुक गया, तो ये रुका हुआ है ना, तो इसी में स्थिर ऊर्जा होगी, यही अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगर आप तुक्का भी लगाना चाहें तो भी लग जाएगा, ठीक है।
तो यहाँ पर ऐसे करके ध्यान रख सकते हैं। तो इसमें सब में चलती हुई गाड़ी, बहने वाली हवा, एक लुढ़कती हवा, इसमें सब में गतिज ऊर्जा है। कौन सी ऊर्जा है? गति ऊर्जा है। उठाया हुआ हथौड़ा, खींचा हुआ धनुष और खींचा हुआ थप्पड़, जिसको तो उसमें सब में क्या होता है, जो है स्थिति ऊर्जा रहती है। आप इसको ध्यान रखना। स्थिति ऊर्जा का फॉर्मूला होता है आपका M G H, potential energy जिसको कहते हैं, और गति ऊर्जा का फॉर्मूला होता है के बराबर हाफ एम वी स्क्वायर। ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए किसी की गति को हमने दो गुना कर दिया तो उसकी गति ऊर्जा कितने गुने हो जाएगी, चार गुनी हो जाएगी, क्योंकि दो का वर्ग हो जाएगा, ठीक है। ऐसे करके भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या आर्किमिडीज के सिद्धांत पर नहीं है? तो ओडोमीटर तो ये गाड़ी में लगा होता है, तो ये आर्किमिडीज के सिद्धांत से क्या लेना देना है इसका? आर्किमिडीज का सिद्धांत पानी में लगता है, इसे इलेक्ट्रोमीटर, हाइड्रोमीटर, पनडुब्बी, इलेक्ट्रोमीटर, इस सब में बात करेगा। ओडोमीटर गाड़ियों में लगा होता है, जो हम लोग स्पीड जिससे चेक करते हैं वो होता है ओडोमीटर, ठीक है। तो इसका वहां से कोई लेना देना नहीं है। यहाँ पर इतना भी जान सकते हैं। जो आपेक्षिक घनत्व है को हाइड्रोमीटर से मापते हैं। जो आपेक्षिक घनत्व है वो किससे मापते हैं? हाइड्रोमीटर मीटर से मापते हैं, ध्यान रखना। एक होता है पेरिस्कोप, पनडुब्बी में लगाया जाता है जिससे कि पानी के अंदर से बाहर का दृश्य देखा जा सके, ठीक है, ध्यान रखना है। और जो आर्किमिडीज का सिद्धांत है वो लगभग उत्प्लवन बल से संबंधित है। किससे? उत्प्लवन बल से संबंधित है, ठीक है। थोड़ा सा स्पीड से पढ़ा रहा हूँ, आप थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे क्योंकि बहुत सारा टाइम जो है हमें बचाना भी है। देखो लाइव क्लासेस में क्या होता है, उन्होंने एक क्वेश्चन दिया, अब वो कह रहे हैं जल्दी जल्दी कमेंट बताओ किसका किसका आंसर सही है। अरे भाई जिसका सही है सही है, हमें तो पढ़ना है, हमें तो अपना पढ़ना है। तो इत, इतने में कितना टाइम जाता है बोलो। हम तीस क्वेश्चन कराते हैं, तीस क्वेश्चन हमने आधा घंटे में कराते हैं और उसके बाद में इतनी इन्फॉर्मेशन भी दे देते हैं। क्या ये आधा घंटे में सॉल्व पॉसिबल है कि आधा घंटे में तीस क्वेश्चन और इतनी इन्फॉर्मेशन भी नहीं? इसके अगर आपको तीस क्वेश्चन कराने हैं तो आपको डेढ़ घंटे लेने पड़ेंगे। किसी भी लाइव क्लासेस में आप ये चेक कर लीजिएगा, ठीक है। हाँ फिर बताइएगा। तो यहाँ पर ये हमें फ़ायदा भी देते हैं जो है ये वाले क्लासेस जो विदाउट लाइव क्लासेस होते हैं, ठीक है। कुछ हद तक फ़ायदा भी है, कुछ हद तक थोड़ा सही भी है, ठीक है। तो ध्यान रखना आपका आपका हल किस चीज़ से निकलता है वो आप डिस्कस कर लीजिएगा। निम्नलिखित में युग में कौन सी इकाइयाँ समान है? तो देखना कौन सी एसआई मात्रक किनका समान है। तो पीछे भी डिस्कस कर चुके हैं, कार्य और ऊर्जा की एक ही मात्रक होता है जिसका नाम है जूल। क्या? जूल। कार्य और एक ऊर्जा का एक ही मात्रक है, उस जिसका मात्रक है जूल। तो ध्यान रखना एक किलोवाट में कितने जूल होते हैं? तीन दशमलव छः गुणे दस की घात छः जूल होते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। इसको एक किलोवाट को एक यूनिट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एक यूनिट। एक यूनिट में कितना होता है? एक किलोवाट होता है। एक किलोवाट में एक हज़ार वाट होते हैं। क्या होते हैं? एक हज़ार वाट होते हैं। इसका मतलब एक हज़ार वाट की चीज़ एक घंटे तुम चलाओगे तो समझ लो तुमने एक यूनिट का उपयोग कर लिया है। उम्मीद है आप समझ गए होंगे, ठीक है। और शक्ति का एसआई मात्रक वाट होता है, ये कई बार आ चुका है। बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है, दाब का एसआई मात्रक पास्कल होता है, संवेग का एसआई मात्रक किलोग्राम मीटर पर सेकेंड होता है, और ए यानी कि त्वरण का मात्रक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है एसआई मात्रक, ठीक है। तो आप इन सभी एसआई मात्रक को आप ध्यान रख सकते हैं। मूल मात्रक सात होते हैं, टोटल नौ होते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
बारह किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु वस्तु भूमि से एक निश्चित ऊंचाई पर है। यदि वस्तु की स्थिति ऊर्जा 480 जूल है, जो वस्तु की भूमि से ऊंचाई ज्ञात करें, यदि जी बराबर 10 मीटर पर सेकंड है, तो इसको सॉल्व को सॉल्व करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमको जो जो दिया गया वो हम लिख लेते हैं। 12 किलोग्राम द्रव्यमान है और ऊंचाई बतानी है और वस्तु की स्थिति ऊर्जा देनी है। इसका मतलब हम पक्का निश्चित कह सकते हैं कि हमें जो फार्मूला लगेगा वो स्थिति ऊर्जा का लगेगा, ठीक है। तो स्थिति ऊर्जा क्या होती है, पी बराबर क्या होता है, यम जी एच, और जी के लिए इन्होंने देखो 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर बोल दिया है, ठीक है। तो पी का मान हम लिख लेते हैं इधर 480 बराबर यम का मान है 12 किलोग्राम, जी हमको दिया गया 10, एच हमसे पूछा गया है, ठीक है। तो कट कर देते हैं, जीरो से जीरो कट जाएगा, बारह चौको अड़तालीस, तो एच बराबर आ गया चार, या चार बराबर एच कहो या एच बराबर चार कहो, तो अपना राइट आंसर हो जाएगा सी, चार मीटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो ये तो पुराना क्वेश्चन मुझे लग रहा है, ऐसा क्वेश्चन पीछे आ चुका है। 25 डिग्री सेंटीग्रेड के के भिन्न माध्यम से ध्वनि की चाल के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही या गलत है? ऑक्सीजन गैस की ध्वनि की चाल 316 मीटर पर सेकंड होती है, बिल्कुल सही है। आसुत जल में ध्वनि की चाल चौदह सौ अट्ठावन मीटर पर सेकंड होती है, बिल्कुल सही है। एक पीछे क्वेश्चन निकला था उसमें मीटर की जगह किलोमीटर दिया था, इसलिए वो दोनों क्वेश्चन गलत हो गए थे, ध्यान रखना है उसको, ठीक है। तो इसमें दोनों बातें सही हो जाएंगे। और, और आपको बता दें थोड़ी थोड़ी इन्फॉर्मेशन ध्वनि की चाल के बारे में। ध्वनि की चाल के बारे में आपको थोड़ी थोड़ी और इन्फॉर्मेशन बताते हैं कि ध्वनि की चाल जो है ताप बढ़ाने पर बढ़ती है। क्या ताप बढ़ाने पर बढ़ती है? तो ध्यान रखना है ध्वनि की चाल जो है ताप बढ़ाने पर बढ़ती है, और प्रति एक डिग्री सेंटीग्रेड अगर ताप बढ़ेगा, एक डिग्री सेंटीग्रेड ताप बढ़ेगा तो इसकी जो ध्वनि की चाल है वो जीरो दशमलव छः एक मीटर पर सेकेंड बढ़ेगी। क्या मीटर पर सेकेंड बढ़ेगी? और आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है, बताओ ध्वनि रात में ज़्यादा होती है या दिन में? तो आप कहेंगे सर रात में, हम कहेंगे आपका क्वेश्चन हो आंसर हो गया गलत, ठीक है। कैसे? क्योंकि रात में ताप होता है कम, ठीक है, इसीलिए ध्वनि की चाल हो जाएगी कम, और दिन में ताप होता है ज़्यादा, क्योंकि ताप पर निर्भर करता है ना। तो ये सभी बातें आपको ध्यान रखनी है। ध्यान रखना है ध्वनि जो है एक अनुदैर्ध्य तरंग है, ध्यान रखना है ध्वनि कैसी है, एक अनुदैर्ध्य तरंग है, और ध्वनि जो है ठोसों में ज़्यादा होती है, उसके बाद द्रव में, उसके बाद गैस में। सबसे कम किस में होती है? गैस में होती है, ठीक है। सबसे ज़्यादा चाल ध्वनि की कहाँ है? निर्वात में है, तो ये भी आप ध्यान रख सकते हो। अगला क्वेश्चन है बारह सौ इकसठ क्वेश्चन नंबर, कहा गया है एक तत्व जिसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ छः है या किससे संबंधित है? तो दो आठ दस और छः सोलह, सोलह से हो जाता है अब सल्फर। क्या सल्फर हो जाता है? फास्फोरस होता है आपका पंद्रह पर। तो ये किससे संबंधित है? तो ध्यान रखना है ये वाला समूह सोलह और आवर्त तीन से संबंधित है। समूह सोलह तो आप देखेंगे उसमें जब आप उठा के देखेंगे आवर्त सारणी तो उसमें टोटल ऐसे करके टोटल ऐसे करके एक आवर्त सारणी आपको मिलेगी। इधर होता है लेफ्ट साइड, इधर होता है राइट साइड। तो हाइड्रोजन इधर होता है, इसको आवारा तत्व कहते हैं, ठीक है। ये एकमात्र जो है अधातु के, अधातु के श्रेणी में आता है, जिसको बायां बाएं तरफ में स्थित है, इसको हाइड्रोजन कहते हैं, जिसकी खोज कैवेंडिश ने की थी। और इधर जो भी स्थित हैं उनको कहते हैं धातु, इधर जो स्थित है उनको कहते हैं अधातु, बीच में जो स्थित है उनको कहते हैं उपधातु। तो पूछा जाता है टोटल उपधातु कितनी है, आप कमेंट बॉक्स में बताइए। पीछे क्वेश्चन हम लोग इसका डिस्कस कर चुके हैं कि टोटल उपधातु कितनी है, आप हमें जरूर बताएं। और ये भी बताएं टोटल धातु कितने हैं, ये भी हम आपको पीछे बता चुके हैं। देखिए आपको याद रहा कि नहीं रहा, टोटल आपको बतानी है धातु कितनी है, ओके। तो इसका आप बता देना है, तो इसको बता देंगे समूह सोलह के तत्वों को चेल्कोजन कहा जाता है, समूह पंद्रह के तत्वों को निकोजन कहा जाता है, समूह सत्रह के तत्वों को हैलोजन कहा जाता है, समूह अठारह के तत्वों को जीरो, जीरो डिग्री, जीरो वाला कहता है, जीरो ग्रुप भी कहते हैं, शून्य वर्ग भी उसको कहते हैं, ये भी आप ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, बारह सौ इकसठ का डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बारह सौ बासठ, हमारे शरीर की हड्डियों में कौन ऊतक पाए जाते हैं? तो संयोजी ऊतक पाए जाते हैं। अधिचर्मिक तो चर्म से संबंधित है, ये भी आप ध्यान चुके हैं। संयोजी ऊतक हमारे शरीर में कैसे ऊतक पाए जाते हैं? संयोजी ऊतक पाए जाते हैं। संयोजी ऊतक जो है विभिन्न अंगों और ऊतकों का संबंध करता है तथा उन्हें कुछ अवलंब भी देता है, ठीक है। संयोजी ऊतक जो है आंतरिक अंगों के रिक्त स्थानों में भरी रहती हैं। इससे अतिरिक्त ये रक्त नलिकाएं एवं तंत्रिकाओं के चारों ओर तथा अस्थि मज्जा में पाई जाती हैं। ध्यान रखना है संयोजी ऊतक तीन प्रकार के होते हैं, वास्तविक ऊतक, तरल ऊतक और कंकाल ऊतक। ध्यान रखना है आपको जो, जो, जो है, ठीक है, बस इतना ही है। आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं। हड्डियां जो है किसकी बनी होती हैं? तो आप सभी लोग जानते हैं हड्डियां जो है कैल्शियम, फास्फोरस और सबसे मजबूत हमारे शरीर का कौन सा भाग है तो वो इनेमल हो जाएगा, दांत अट्ठानवे परसेंट कैल्शियम होता है, ठीक है, बाकी फास्फोरस होता है। तो ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन बताया जा रहा है कि हड्डियां डैश को जोड़ता है, तो स्नायु के द्वारा हड्डियां जुड़ा होती हैं जो लिगामेंट कहलाता है। हड्डियों को जोड़ता है तो हड्डियों को कौन जोड़ता है? स्नायु, लिगामेंट जिसको कहते हैं। आप बताएंगे मसल टू बोन यानी कि इससे जुड़ा होता है। इससे पहले हम लोग क्वेश्चन, क्वेश्चन ये डिस्कस कर चुके हैं। आप बताएंगे कि जो मांसपेशी है हड्डियों के द्वारा किसके द्वारा जुड़ी होती है? हड्डी मांसपेशियों से। जो हड्डियां हैं वो मांसपेशियों से कैसे जुड़ी रहती हैं, आप बताएंगे। ये क्वेश्चन है चौसठवें फुल का, तो दो हज़ार सत्रह का है, हमें पढ़ाना नहीं, हमें दो हज़ार बीस और इक्कीस में भी आ चुके हैं, ठीक है, तो वो हमें काम की नहीं है। देखो कितना अच्छा क्वेश्चन आ गया। और ये क्वेश्चन मैं टेंथ क्लास की साइंस जो पढ़ाता हूँ बच्चों को, तो वो उसमें ऐसे ही ये क्वेश्चन बिल्कुल सिखाया जाता है। ये जो डायग्राम बना है, दिया गया चिन्ह एक विद्युत घटक का प्रतिनिधित्व करता है जो डैश है। बताओ ये इलेक्ट्रिक बल्ब है? नहीं, इलेक्ट्रिक बल्ब होता है तो कुछ इस प्रकार से जुड़ा रहता है, ये इलेक्ट्रिक बल्ब ऐसे करके जुड़ा रहेगा, ठीक है। धारा नियंत्रक है, बिल्कुल सही है, ये धारा नियंत्रक अमीटर को ऐसे जोड़ते हैं, ऐसे बना देते हैं तो इसको अमीटर से जोड़ते हैं, तो ऐसे। प्रतिरोधक को कैसे जोड़ते हैं? प्रतिरोधक ऐसे होता है, और ये होता है धारा नियंत्रक, ठीक है, उल्टा प्रतिरोधक का उल्टा होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी।
आप सभी लोग उम्मीद है इस चीज़ को आप समझ चुके होंगे। अगला क्वेश्चन है, डैश को एक राष्ट्र एक कर, डैश को एक राष्ट्र एक कर और एक बाजार का सिद्धांत माना गया है। तो वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जीएसटी को एक राष्ट्र एक कर माना गया है। आप सभी लोग जानते हैं जीएसटी को क्या कहते हैं, एक राष्ट्र एक कर कहते हैं, इसीलिए तो जीएसटी लागू किया गया है। और हम आपको बता दें जीएसटी सबसे पहले फ्रांस में उन्नीस सौ चौवन में लागू किया था। भारत में जीएसटी कब लागू हुआ है, एक जुलाई दो हज़ार सत्रह से लागू हुआ है। सबसे पहला राज्य कौन सा था? आ, सबसे पहला राज्य आई होप भूल गए हैं, आंध्र प्रदेश है। आप इसको चेक कर लेना एक बार, ठीक है। सबसे अंतिम था जम्मू कश्मीर, जो अब जम्मू कश्मीर राज्य नहीं रहा है, यूनियन टेरिटरी बन चुका है। तो आप ध्यान रखना है कि जीएसटी सबसे पहले किस राज्य ने किया था, आप मैं भूल रहा हूँ, इसका आप कमेंट में जरूर बताइएगा। उम्मीद है कि आंध्र प्रदेश होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और ठीक है, ध्यान रखना। तो सड़सठ वाला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। बड़ा क्वेश्चन है क्या ये पूरा न्यूमेरिकल है इतना बड़ा, ठीक है। तो देखो कहा गया है कि किसी दिए गए समय के ज़मीन के ऊपर उड़ रहे रॉकेट की ऊंचाई मापने का सूत्र जो है एच बराबर एक सौ उन्नीस टी माइनस सात टी स्क्वायर है, जहां टी रॉकेट के प्रक्षेपित होने के बाद उनमें उन्मूलन में लगे जाने का समय है। एच बराबर टी है, समय समय में भूतल रॉकेट की ऊंचाई मीटर में है। जमीन से टकराते समय रॉकेट की ऊंचाई जीरो थी, तो प्रक्षेपण के समय बाद रॉकेट की जमीन टकराएगा। तो एच बराबर तो जीरो ले लेना है। जब आप एच बराबर जीरो ले लोगे, सात टी स्क्वायर इधर लाओगे प्लस का टी स्क्वायर हो जाएगा। देखो ये माइनस का सात इधर आएगा तो प्लस का टी स्क्वायर हो जाएगा बराबर एक सौ उन्नीस टी। टी से टी कट जाएगा तो सात से काटो सत्रह, सत्तर एक सौ उन्नीस, टी बराबर कितना आएगा, सत्रह आ जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, जमीन से कितने समय बाद टकराएगा, सत्रह बार टकराएगा। सिंपल सा सवाल था, लेकिन इन्होंने इतना जो है झमेला दिया है कि कंफ्यूजन होने जाए बच्चा, बच्चा क्या हो जाए, कंफ्यूज हो जाए, इतना झमेला दिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, तो ये तो आपको पढ़ना है, रिलीज हुई न्यूटन की फिल्म तो दो हज़ार सत्रह की है, तो अभी जो रिलीज हुई हो आप उनको पढ़िए, इसको क्यों पढ़ेंगे, है ना। चलिए अब हम लोग आगे क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ओके हम्म ठीक है, एक बार थोड़ी क्वालिटी सही कर देते हैं, गजब। तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने गुप्त साम्राज्य को ईस्वी गुजरात तक जो है मतलब किस ईस्वी तक गुजरात तक विस्थापित कर लिया गया था। तो चंद्रगुप्त जो द्वितीय थे उन्होंने किस समय तक गुजरात तक अपना विस्तार जो है विस्तारित कर लिया था, आपको ये बात हमें बतानी है। तो ध्यान रखना है जो चंद्रगुप्त द्वितीय ने साम्राज्य को तीन सौ नब्बे तक ईस्वी तक गुजरात तक विस्थापित कर लिया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन सौ नब्बे। ध्यान रखना है जो चंद्रगुप्त द्वितीय हैं इनको विक्रमादित्य और देवराज नाम से भी जाना जाता है। चंद्रगुप्त द्वितीय ने तीन सौ अट्ठासी ईस्वी में रुद्र सिंह थर्ड को पराजित किया था, ठीक है। संपूर्ण पश्चिम भारत पर अधिकार भी कर लिया था। चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा मेहरौली के लौह स्तंभ का निर्माण कराया गया था। इस लौह स्तंभ की जो इस लौह स्तंभ पर जो शब्द लिखा है वो चंद्र लिखा है, ठीक है, क्या लिखा है, चंद्र। और ध्यान रखना है मेहरौली जो लौह स्तंभ की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि अभी तक उसमें जंग नहीं लगा है। क्या, अभी तक उसमें जंग नहीं लगा है, तो ये आप ध्यान रख सकते हो। अगला क्वेश्चन है कि जब प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करता है तो फिर क्या होता है, इसकी गति कम हो जाती है, बिल्कुल सही है। जब प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में चलता है तो उसकी गति कम हो जाती है। तो कुछ इस प्रकार से बताते हैं, जैसे देखो यहाँ पर हमारे पास एक ये कांच का कंटर है और आप जानते हो ये कांच के कंटर है, तो मैंने क्या किया, यहाँ से एक प्रकाश की किरण जो है लाए। तो जब ये देखो कांच का है तो इसको कहते हैं सघन माध्यम, इसको क्या कहते हैं, सघन माध्यम। और जो ये बाहर है इसको कहते हैं विरल माध्यम। और ये होती है आपकी आपतित किरण, यहाँ पर किरण आपतित हुई तो इसको जो है कहते हैं लंब, इसको क्या कहते हैं, लंब, इसको नॉर्मल यानी कि इसको अभिलंब कहते हैं, ठीक है। और ये अभिलंब, ये किरण जानी थी ऐसे, लेकिन होगा क्या, ये चीज आप समझ लो, लेकिन होगा क्या, ध्यान रखना है, जब जो है, जब प्रकाश की किरण किसी सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो आपतन के कारण, क्या, अपवर्तन के कारण, ध्यान रखना है, अपवर्तन के कारण अभिलंब से दूर हट जाती है। क्या, जब प्रकाश की किरण किसी सघन माध्यम से विरल माध्यम में होती है तो वो क्या होती है, तो है अपवर्तन के कारण अभिलंब से दूर हटती है। लेकिन अब हम विरल माध्यम से सघन माध्यम आ रहे हैं, दो कंडीशन होती हैं, जब प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करता है और एक कंडीशन होती है जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करता है। तो ध्यान रखना है उस कंडीशन में आपसे पूछा जाता है कि अभिलंब से दूर हटेगी या पास आएगी। जाना तो चाहिए था बिल्कुल सीधे, लेकिन ये विरल माध्यम है और सघन माध्यम, तो ध्यान रखना है किसी सघन माध्यम से विरल माध्यम में आएगी तब तो वो अभिलंब से दूर हट जाएगी, लेकिन ये पास आएगी, क्या आ जाएगी, पास आएगी, ये पास आएगी, ऐसे जाना था ऐसे नहीं, तो ये किरण क्या हो जाएगी, ऐसे टकरा के पास हो जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर यही किरण ऐसे आगे चलती रही, थोड़ा सा झुकाएंगे, थोड़ा सा यहाँ ज़्यादा झुके, अब यही किरण आगे जाएगी तो मान लेते हैं यहाँ अभिलंब है तो ये ऐसे जाएगी तो ऐसे जाना चाहिए, लेकिन ये दूर हट जाएगी, ध्यान रखना। ये सघन माध्यम से विरल माध्यम में आएगी तब तो ये अभिलंब से दूर हो जाएगी, लेकिन विरल माध्यम से सघन माध्यम में आएगी तब ये क्या हो जाएगी, ये अभिलंब की ओर झुक जाएगी, ठीक है। दोनों कंडीशन होती है, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। चलो अगला देख ले हैं, तो ये तो अपना कोई नहीं पढ़ना है, तो विटसी अवार्ड जिन्हें ग्रीन अवार्ड ये भी आपको नहीं पढ़ना है। अच्छा ये बड़ा पढ़ना है क्वेश्चन, निम्न में कौन सी आ, आ, क्रिया अत्यधिक ऊष्मा क्षेपी होती है? तो सल्फ्यूरिक अम्ल को जल में घुलना, बिल्कुल सही है। जब आप सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four को जब आप उसमें घोलोगे जल में तो अत्यधिक ऊष्मा निकलती है। क्या निकलती है? अत्यधिक ऊष्मा निकलती है, आप ध्यान रखना, ठीक है। अत्यधिक ऊष्मा निकलेगी, ये भी आप ध्यान रखोगे, ठीक है। कैसे तो बताएं, देखो होता क्या है, कि अम्ल को जल में डालने से तीव्र अपक्रिया होती है जिससे बहुत अधिक ऊष्मा निकलती है, और वे रासायनिक अपक्रियाएं जिसमें ऊष्मा का उत्सर्जन होता है ऊष्मा क्षेपी कहलाती हैं। जिसमें ऊष्मा का क्या होता है, जिसमें ऊष्मा का, तो ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया कहलाती हैं, ठीक है। उत्सर्जन होता है, उत्सर्जन होता है तो वो क्रिया ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया कहलाती है, ये भी आप ध्यान रखना। और जिसमें जिसमें होगा वो ऊष्मा शोषी कहलाएंगी, जिसमें जो है ऊष्मा की जरूरत होगी। ये तो ऊष्मा उत्सर्जन कर रही हैं तो इन्हें तो ऊष्मा क्षेपी कहलाएंगे, लेकिन जिनको ऊष्मा की जरूरत है वो ऊष्मा शोषी कहलाएंगे, क्योंकि सोकेंगी, है ना, ऐसे याद रखना, शोषी कहलाएंगे, ठीक है, जिनको ऊष्मा की जरूरत होती है। ऐसी भी कुछ अभिक्रिया हैं जिनको करने के लिए, अभिक्रिया पूर्ण करने के लिए ऊष्मा की जरूरत होती है, उनको ऊष्मा शोषी, और जिनको ऊष्मा, जिससे ऊष्मा निकलता है उसमें ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। देखना है कि जो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को परस्पर संयोग से अमोनिया बनती है तथा इस अभिक्रिया में काफ़ी ऊर्जा में मुक्त होती है। जैसे N2 और N2 के करेंगे तो NH3 बन जाएगा, तो ध्यान रखना है नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की क्रिया कराएंगे। जैसे आप देखना एक, एक क्वेश्चन बड़ा पॉपुलर है कि जो रासायनिक अभिक्रिया है ऊष्मा जो है, ध्यान रखना है कार्बन को, कार्बन को जो है हम लोग जलाएंगे किसमें, ऑक्सीजन को, जो है कार्बन को हवा में जलाने पर CO2 बनता है, ध्यान रखना है। कार्बन है हमारे पास, इसको हम जलाएंगे हवा में तो ये हमको क्या बना देगा, CO2 बनाकर देगा, प्लस ऊष्मा देगा, ध्यान रखना, प्लस ऊष्मा देगा, ठीक है। ऐसी क्रिया, क्रिया को हम लोग ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। एक सौ बहत्तर वाला पढ़ना नहीं है। और ये देखो, ये तो हम कई बार बता चुके हैं, एक किलो वाट में क्या होता है, एक किलो वाट में देखो ये तीन दशमलव दस की घात छः बताया था। अब समझ लो ये दशमलव एक हट जाएगा तो यहाँ घात रह जाएगी पाँच, देखो जिसमें पाँच जीरो लगे वो सही है, तो एक दो तीन चार पाँच यही सही है, तो बी वाला राइट आंसर हो जाएगा। एक किलो वाट में कितना होता है, तीन दशमलव छः गुणे दस की घात छः जूल, लेकिन इन्होंने ऐसे फंसा रखा है तो अभी कोई दिक्कत नहीं क्योंकि हमने अच्छे से पढ़ा है। अगला क्वेश्चन है कि अमीटर जो है, अमीटर और विद्युत धारा से रिलेटेड है, तो ओम मीटर किससे संबंधित, ओम अरे प्रतिरोध से मापते हैं, भाई प्रतिरोध किसमें मापते हैं, ओम में मापते हैं। अमीटर किसमें, विद्युत धारा मापते हैं। दाब का पास्कल होता है, ठीक है, वोल्टेज का जो है वोल्ट जो रहता है, गति का हम लोग जो है मीटर पर सेकंड से मापते हैं, ओडोमीटर रहता है गति को मापने के लिए, ध्यान रखना है। अगला है जी का एसआई मात्रक यानी त्वरण की एसआई मात्रक क्या है, तो वो तो अभी हम आपको बताया गया मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है एसआई मात्रक, ठीक है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। और आपको बता दें जो कैपिटल जी है तो स्मॉल जी है, और ये स्मॉल जी है, और ध्यान में बता दें जो स्मॉल जी है इसका ऊपर जाने पर मान घटता है और नीचे जाने पर भी घटता है, तो ध्यान रखना है स्मॉल जी का जो मान है यानी कि जिसको गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं, चाहे तो आप इसके ऊपर जाओ चाहे नीचे जाओ तो दोनों तरफ जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान बढ़ता है। लेकिन एक ऐसा भी जी है जो कैपिटल जी है, चाहे आप ऊपर जाओ कहीं जाओ पूरे संसार में कहीं पृथ्वी पर जाओ कहीं पर मान में नहीं घटेगा, तो उसको कहते हैं सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक होता है। ये क्या होता है, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक होता है, और जिसकी वैल्यू छह दशमलव छह सात गुणे दस की घात माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर पर किलोग्राम स्क्वायर होती है। ध्यान रखना है न्यूटन, इसकी वैल्यू लिख लेना, न्यूटन ये, ये पूछा जाता है न्यूटन मीटर स्क्वायर पर किलोग्राम स्क्वायर होती है, तो ध्यान रखना इसे बीमा भी निकाल सकते हैं अगर आपको यूनिट पता है। न्यूटन मीटर स्क्वायर पर किलोग्राम होता है, इसको आपको ध्यान में रख के चलना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है कि दौलत खान ने बाबर को काबुल में सम्राट डैश के विरुद्ध सहायता प्रदान करने के लिए बदले में अपनी निष्ठा के लिए संदेशवाहक भेजा था। तो देखो दौलत खान था ये बहलोल जो है इब्राहिम लोदी उस समय राज्य कर रहा था, तो इसका राइट तो आंसर हो जाएगा इब्राहिम लोदी। तो दौलत खान था जो चाचा था, इसके दो लड़के थे और राणा सांगा, इन सबने मिलकर बाबर को बुलाया था कि आओ तुम इब्राहिम लोदी को मारो आके, और मार के ये लोग जानते थे कि बाबर आएगा, इनको इब्राहिम लोदी को मारेगा और चला जाएगा और हम लोग इस जो है दिल्ली सल्तनत पर राज्य करने लगेंगे। लेकिन जब बाबर यहाँ आया तो उसने देखा इतनी सारी सुविधाएं, इतना सब कुछ देखा, और बाबर को वहाँ भी ठिकाना नहीं था, तो एक उसको मौका मिल गया कि हमें यहाँ पर एक देश मिल गया, तो उसने यहीं पर रहना स्टार्ट कर दिया था। बाबर ने आया तो वो था, इन्होंने सोचा था कि आएगा सबको मारेगा, लूट लुटा के सब कुछ चला जाएगा, फिर हम बचेगा, बाद में हम लोग राज्य करेंगे। ये सब लोग दौलत खान, राणा सांगा, ये सब लोग मिलकर तीन चार लोग थे, इन्होंने मिलाया था, बुलाया था बाबर को, लेकिन बाबर का जो है प्लान बाद में पलट गया। तो इब्राहिम लोदी को वहां पर मारा था पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में, ठीक है, अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में पानीपत की प्रथम लड़ाई हुई थी। किसके किसके बीच में? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, ठीक है। तो बाबर को किसने बुलाया था? इब्राहिम लोदी, मतलब दौलत खान, इनके चाचा वगैरह इब्राहिम लोदी को। ध्यान रखना, इब्राहिम लोदी दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक था, ठीक है। और ये ऐसा एकमात्र शासक था जो पूरे रण क्षेत्र में मारा गया था। अभी तक ऐसा कोई दिल्ली सल्तनत का राजा नहीं था जो रणभूमि में मारा गया हो, ठीक है, इसको भी ध्यान रखना है, ठीक है। सिकंदर लोदी ने आगरा की स्थापना की थी। बहलोल लोदी जो है इस लोदी वंश का जो है शासक, मतलब प्रथम था, मतलब जिसने स्थापना करी थी, ये समझ लीजिए। लोदी वंश का संस्थापक कौन था? बहलोल लोदी था, ठीक है। ओके, उम्मीद है आपको इतनी बातें सारी याद रह जाएंगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र टोडा जनजाति का मूल निवास स्थान है? कौन सा क्षेत्र टोडा जनजाति का मूल निवास स्थान है? तो ध्यान रखना, टोडा की बात करोगे तो नीलगिरी, और नीलगिरी की पहाड़ियां होती है जो है ये पूरा ऊपर उत्तर भारत हो जाएगा, ये दक्षिण भारत हो जाएगा। तो नीलगिरी की पहाड़ियां जो है वो दक्षिण भारत में स्थित हैं, यहाँ पर ध्यान रख सकते हो। नीलगिरी जो पहाड़ियां हैं क्षेत्र टोडा जनजाति के मूल निवासी होते हैं। नीलगिरी पहाड़ियां जो है तमिलनाडु में स्थित हैं। कहाँ? तमिलनाडु में स्थित हैं। और ये एक ब्लॉक पर्वत है, सबसे ऊंची चोटी इसकी है डोडा बेटा, इसकी सबसे ऊंची चोटी है जिसकी लंबाई दो हज़ार छह सौ सैंतीस मीटर है। नीलगिरी पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट तक का मिलान बिंदु भी है, पूर्वी घाट पश्चिमी घाट यहीं रहता है। और खासी की पहाड़ियां मेघालय में स्थित है, कुमाऊं की पहाड़ियां, गढ़वाल की पहाड़ियां, ये सब उत्तराखंड में स्थित हैं, ठीक है, ये भी आप ध्यान रख सकते हो। जो भी बताया उसको ध्यान से सुनते रहो, बाकी बस काम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बारह सौ अठहत्तर, निम्नलिखित में से परिसंचरण तंत्र के बारे में निम्नलिखित में कौन सा सही नहीं है? एक वयस्क मनुष्य में शरीर में रक्त की मात्रा छह दशमलव आठ मीटर होती है लगभग, पहला तो यही गलत हो जाएगा। और परिसंचरण तंत्र में मनुष्य का कुल भाग सात से आठ परसेंट बिल्कुल सही है। लाल रुधिर कणिकाओं की आयु एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस दिन होता है, बिल्कुल सही है। केवल रक्त ही श्वेत जो है प्रभावी संयोजन होते हैं, बिल्कुल गलत हो गया। तो इसमें तो दो गलत हो जाएंगे मेरे उम्मीद से।
ख्याल में आप इसको चेक कर लेना। दो दो क्वेश्चन केवल रक्त श्वेत प्रभावी संयोजी ऊतक नहीं होते हैं, लाल भी होते हैं। लाल में आप जानते हो रक्त को तीन भागों में काटा जाता है, लाल रक्त कणिकाएं, श्वेत रक्त कणिकाएं, फिर प्लाज्मा जिसको हम लोग प्लेटलेट्स प्लेटलेट्स होता है, तो प्लाज्मा पचपन परसेंट होता है, बाकी ये सब पैंतालीस परसेंट होते हैं। समय इसमें लाल लाल है, आरबीसी है, श्वेत है, डब्ल्यूबीसी है, तो केवल श्वेत ही ऊतक नहीं होता, ये तो गलत होएगा, दोनों गलत हो जाएंगे, ठीक है। तो मनुष्य में जो खून है छः दशमलव आठ नहीं पाँच से छः लीटर पाया जाता है, कोई कोई मनुष्य है उसकी तो अपवाद है। तो चलिए यहाँ पर जो भी उम्मीद माने तो ये तो पक्का गलत है, डी वाला तो पक्का, कुछ हद तक ए को सही भी मान लें तो डी वाला पक्का गलत हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि एक विलयन में 320 ग्राम पानी में सामान्य नमक की मात्रा 31 ग्राम है, द्रव्यमान प्रतिशत द्वारा द्रव्यमान के संदर्भ में विलयन सांद्रता ज्ञात कीजिए। तो ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है, आप इसको कैसे लगाएंगे हम बता देते हैं। इक्या-, इकतीस कितना, इकतीस बटे टोटल वैल्यू 320 31 जोड़ लो, 351 गुणे में 100। तो इसका क्वेश्चन हम लोग पीछे सॉल्व कर चुके हैं, इसका राइट आंसर सी आया था। आई होप आप इसको फिर से लगा लेना, ठीक है, आप ही लगाना, अब हम नहीं लगाएंगे, ठीक है। तीन बार क्वेश्चन ये आ चुका है। अगला क्वेश्चन है कि बड़े परमाणुओं वाले तत्वों से बने बंध होते हैं। तो बड़े परमाणुओं वाले तत्वों से अगर कोई बंध बना है तो बहुत कमजोर होगा। क्या होगा, वो, वो बंध जो है बहुत कमजोर होगा, ये ध्यान रखना है, ठीक है। हाइड्रोजन बंधन जो है सिर्फ फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के साथ ही करता है, ठीक है। तो बस यही क्वेश्चन है, बस ध्यान रखना, बड़े परमाणुओं वाले तत्वों से जो बंधन बने होते हैं बहुत कमजोर होते हैं, ठीक है। बस इसमें हम लोग इतने रखते हैं, फिर बारह सौ इक्यासी से स्टार्ट करेंगे। उम्मीद है कि आप डेली डेली ये थोड़ा थोड़ा सीखते रहिए, जब तक आप ग्रुप डी का पेपर आएगा एक दो तीन महीने बाद, तब तक आपकी थोड़ी थोड़ी साइंस अच्छी हो चुकी होगी। बाकी आप जहाँ पढ़ते हैं वहाँ पढ़ते रहिए, बस थोड़ा सा ये लेक्चर आप देखते रहिए, जिससे कि आपके आने वाले एग्जाम्स भी यहाँ पर कुछ क्वेश्चन यहाँ से अटेम्प्ट जरूर मिल जाए, ठीक है। थैंक यू, मिलते हैं।